Hello students, welcome to B M S classes dot com. और शालाक्य तंत्र की ये स्लाइड नेत्र रोग की ट्रिक का पार्ट टू है। पहले पार्ट को मैं पहले आपको दे चुकी हूँ और ये आपकी डिमांड थी कि सेकंड पार्ट कुछ और ट्रिक्स लाई जाए। तो इस ट्रिक को में हम वर्त्मगत रोग पे देखेंगे। वर्त्मगत यानी आईलिड्स की डिजीज़ हैं जो इक्कीस होती हैं यानी ट्वेंटी वन। इस ट्रिक पे अगर हम देखें तो बहुत ही सरल ट्रिक्स में देखेंगे। देखो इस स्लाइड में हम वर्त्मगत रोग देखेंगे, उसकी दो ट्रिक्स हैं, एक में दस दूसरे में ग्यारह, टोटल इक्कीस कवर होंगी। फिर संधिगत रोग की ट्रिक्स देखेंगे और उसके बाद हम चार शाह को डिफाइन कर देंगे। तो ये पूरी स्लाइड्स आप थोड़ दो मिनट दीजिए और उसको ऐसे याद करिए कि आपके एग्ज़ाम में बहुत काम की हो, ठीक। तो पहला ट्रिक है वर्त्मगत रोग का, अंजना अम्बू के साथ। ये छोटी सी स्टोरी है, आईलिड की है और यहाँ भी आँखों का ही छोटी सी कहानी है। इसमें ये देखो, अंजना अम्बू के साथ कुंभ में गई, कुंभ मेले गई वो और अर्श संग मिली। अर्श संग एक लड़का है जिससे वो मिली, उसको लगन लगी यानी उसे प्यार हो गया। लव के बाद उस निमिष पोथी, यानी जैसे एक हम पंचांग देखते हैं तो निमिष पोथी देख के एक पक्ष के बाद उसकी शादी तय हुई। तो ये छोटी सी स्टोरी है, इसको अपने दिमाग में रखो। वर्त्मगत लोग रोग जो है वो आईलिड की डिजीज़ है, तो उस हिसाब से ये कहानी भी उसी से मिलती जुलती लव अफेयर्स आई को अगर हम ले लें तो। तो अंजना अम्बू के साथ कुंभ में गई, अर्श संग से मिली, लगन लगी, निमिष पोथी देख एक पक्ष के बाद शादी तय हुई। अब डिकोड करो, अंजना, अंजनामिका अम्बु अर्बुद कुंभ कुंभिका अर्श शुष्क अर्श और रक्तार्श, ये दो अर्श को लिया जाएगा। संग में उत्संगिनी लगन लगन निमिष निमिष पोथी पोथ की पक्ष पक्ष को। तो बहुत सरल है। अब ये आपके दस रोग कवर हो गए। तो अब हम बात करें इसे तो ग्यारह वर्तम रोग बचे। तो दूसरी ट्रिक में याद रखो, विषय शर्करा यानी पॉइजनस चीनी थी, शर्करा को खाया कदम ने तो उसका वाताजश बहने लगा, जिससे शाव क्लिक विबंध होकर क्लिष्ट हो गया। क्लिष्ट तो यहाँ पे बीमारी को ही लेकर के है सब कुछ, तो याद रखना। विषज शर्करा खाने से कदम का वातज अर्श बहने लगा, जिससे श्याव श्याव क्लिन विबंध होकर क्लिष्ट हो गया। तो इतना तो वो आयुर्वेद हम के स्टूडेंट्स हैं, इतना याद रखना ही पड़ता है। तो थोड़ा बहुत ट्रिक्स में ये जो नाम है वो इजी, आपको नाम ही याद रहे इस वजह से ये ट्रिक ऐसी है। तो विषज विष विषवर्तम शर्करा वर्तम शर्करा कर्दम में वर्तम कर्दम वात से वातहत, अर्श से अर्श, बहने से वहल, श्याव से श्याव, क्लीन से दो क्लीन है, क्लीन और अक्लीन, विबंध से वर्तम विबंध है और क्लिष्ट से क्लिष्ट वर्तम। ट्रिक ऐसी है जिसमें नाम आप बिल्कुल ज़्यादा से ज़्यादा नाम को क्लियरली याद रख सकते हैं। तो ये अपने ट्रिप पे रखिएगा जो आपके एग्ज़ाम में बहुत काम आने वाला है। नेक्स्ट स्लाइड है संधिगत रोग जो नौ होते हैं, वर्त्मगत रोग इक्कीस होते हैं और संधिगत रोग नौ होते हैं। याद रखना ये बहुत ही छोटी सी स्लाइड है और स्लाइड में आप बहुत ही काम की चीज़ याद रख रहे हैं। संधिगत रोग की अगर ट्रिक देखें तो पूरा उपचार पर आलसी कर्मी, पर को कर समझो तो हमने यहाँ पे याद रखने के लिए पर लिख दिया है। पूरा उपचार पर आलसी कर्मी संधिगत रोग है। अब इसे डिकोड करो। पूरा पुयालाश उप उपना चार चार से चार श होते हैं श्राव रोग जो इसमें, और पर परवड़िका आलसी से अलजी, कर्मी से कर्मी यानी कृमि ग्रंथि रोग। तो ये डिकोड आप करके याद कर सकते हो, नोट्स कर लो। चार शाव में हम डिफाइन कर दे रहे हैं कि वो चार शाव पित्त, कफ और रक्त और पुय है। पुय यानी पस से रिलेशन होता है, तो ये चार शाह हो गए। इस तरह के ट्रिक्स लेकर के हम आगे भी आते रहेंगे और आपकी स्टडी को और इंटरेस्टिंग करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। Thank you for watching.